नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, अगर आप अपनी जिंदगी में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो आप आज के दिन बताए गए इस उपाय को अवश्य करें। दोस्तों, हिंदू धर्म में गणेश जी को प्रमुख रूप से पूजा जाता है। प्रथम पूज्य कहे जाने वाले गणेश जी विघ्नहर्ता, विघ्न विनाशक हैं। दोस्तों, गणेश जी रिद्धि सिद्धि के दाता हैं, शुभ लाभ के प्रदाता हैं, विघ्नहर्ता हैं, संकट नाशक हैं। किसी भी प्रकार का कोई संकट हो, किसी भी प्रकार की कोई बाधा हो, जो भी हमारे किसी भी कार्य को बिगाड़ रही हो, कोई भी बनते हुए कार्य के बीच में आ रही हो, तो वह सब भगवान गणेश की आराधना करने मात्र से ही हट जाती है। कोई भी विघ्न बाधा कभी भी जीवन में आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाती है और हर कोई वह कार्य जिसे आप अपने पूर्ण श्रद्धा, लगन व मेहनत के साथ कर रहे थे, वह कारण वह कार्य सब पूर्ण हो जाते हैं और आप अपनी जिंदगी में उन्नति प्राप्त करते हैं। दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हैं कि किस प्रकार से आप अपनी जिंदगी में और भी ज्यादा तरक्की कर सकते हैं और अपनी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण कर सकते हैं, तो आप एक बार वीडियो को लाइक करें, कमेंट में जय गणपति जी महाराज, जय बजरंग बली, जय माता दी, जय मां लक्ष्मी, एक बार किसी भी भगवान का नाम अवश्य लिख दें। दोस्तों, भगवान गणेश को सभी प्रकार के सुखों का दाता कहते हैं। सभी प्रकार के विघ्नों को हर के, संकटों को दूर करके आपके जीवन को सुखमय बनाने वाले देवी देवताओं में से एक है विघ्न हरण मंगल करण गणपति जी महाराज। दोस्तों, अगर हम गणपति जी की यानी कि गणेश भगवान की पूजा आराधना पूर्ण विधि विधान से करें तो वह हमें कुबेर व लक्ष्मी के बराबर ही धनवान बना देते हैं। दोस्तों, आपको आज की इस वीडियो में हम बताएंगे किस प्रकार से आपको पूजा आराधना पूरे विधि विधान से करनी है। बस आपको जरूरत है कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें ताकि आपको पूर्ण जानकारी मिले। लोग अक्सर बीच में ही वीडियो को छोड़कर चले जाते हैं और पूर्ण जानकारी नहीं होती है और उससे वे पूर्ण विधि विधान से कोई उपाय नहीं कर पाते हैं और फिर उन्हें पूर्ण फल की प्राप्ति नहीं होती है, जिसकी वजह से फिर वह हमें कमेंट करके कहते हैं कि हमें फल की प्राप्ति नहीं हुई। दोस्तों, आपसे निवेदन है कि आप वीडियो को पूरा देखें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो साथ से आप लाइक भी करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम हर रोज लाते रहते हैं ऐसे ही जबरदस्त वीडियो जिनसे आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमय जीवन। तो अब हम बात करेंगे कि गणेश जी की पूजा आपको कौन सी विधि विधान से करनी चाहिए ताकि आपको संपूर्ण फल की प्राप्ति हो सके। दोस्तों, अगर आप गणेश भगवान को सच्चे मन से याद करके उन्हें प्रसन्न नहीं करना चाहते हैं तो आप अपने घर में जहां कहीं भी गणेश जी की मूर्ति या फिर तस्वीर हो या फिर आपके घर के आसपास किसी मंदिर में जाकर आप ये उपाय करना चाहें तो भी कर सकते हैं। उस मंदिर में या फिर अपने घर में ही उनके मस्तक पर रोली से सिंदूर से तिलक करें और आपकी उंगली पर जो रोली लगी रह जाएगी उसे भी अपने मस्तक पर सिंदूर से आप अपने मस्तक पर तिलक कर लें। उसके बाद आप गणेश जी को उनका सबसे प्रिय भोग मोदक या फिर बूंदी का लड्डू अवश्य उन्हें भोग में लगाएं।
दोस्तों, लेकिन आपको करना क्या है, आपको एक फूल वाली लौंग लेनी है और उस मोदक या फिर लड्डू के अंदर आपको उसे गाड़ देना है। गाड़ देने के बाद आपको भगवान गणेश के सामने उस प्रसाद को रखना है, यानी कि उस लड्डू या मोदक को रखना है। उसके बाद धूप जलानी है। दीप जलाना चाहें तो आप दीपक भी जला सकते हैं। उसके बाद ओम गंग गणपते नमः इस मंत्र का यथाशक्ति यानी कि जितना आपका मन करे उतना आप इसका जाप करें। आपको बता दें कि जितना ज्यादा आप जाप करेंगे उतना ही ज्यादा गणेश जी आपसे प्रसन्न भी होंगे। इसलिए जितना आपके पास समय हो, आपकी इच्छा हो और आपकी शक्ति हो, उतना आप इसका जाप अवश्य करें। उसके बाद आप इस प्रसाद को यानी कि इस लड्डू को उठा करके अपने पूर्ण परिवार के सहित इसका भोग लगाएं, लेकिन इसमें से इस लौंग को निकाल करके अपने पास रख लें। और जब भी कभी आप अपने घर में चाय पिएं तो आप इस लौंग को पीस करके उस चाय में या फिर किसी भी पीने वाली चीज में इसे मिला दें और अपने घर में सपरिवार इसका सेवन करें। भगवान गणेश को विघ्नहर्ता के नाम से जाना जाता है। मान्यता है कि श्री गणेश भगवान के ध्यान मात्र से ही व्यक्ति के जीवन की सभी समस्याएं व परेशानियां खुद ब खुद दूर हो जाती हैं। इसीलिए आपने देखा होगा, कोई भी शुभ कार्य या नया कार्य करने से पहले ना सिर्फ गौ-, गौरी नंदन गणेश जी की पूजा की जाती है, वह उनका ध्यान करके उन्हें भोग आदि भी लगाया जाता है। श्री गणेश संहिता के अनुसार मंगल मूर्ति गणेश सभी देवी देवताओं में अपनी कुशाग्र बुद्धि व विवेक के कारण सबसे पहले पूजे जाते हैं। शास्त्रों में ऐसे कई उपाय बताए गए हैं जो गणेश जी को प्रसन्न करने के लिए बुधवार को किए जाते हैं, लेकिन यह जरूरी नहीं है कि आप गणेश जी से जुड़े हुए उपाय सिर्फ बुधवार को ही करें, क्योंकि हर दिन भगवान गणेश का है, हर वक्त भगवान गणेश का है। जब भी आपको बुद्धि, विवेक व धन कमाने की अपनी उमंग को पूरा करना हो तो आप भगवान गणेश को याद कर सकते हैं। इसीलिए शास्त्रों में उपाय बताए गए उपायों को अगर आप भगवान गणेश जी की कृपा प्राप्ति करने के लिए करना चाहते हैं तो आप इन्हें किसी भी समय और किसी भी दिन, किसी भी शुभ मुहूर्त पर, खासकर से विशेष संयोग के दिन अगर आप करते हैं तो आपको इनका लाभ कई गुना होकर के मिलता है। दोस्तों, भगवान श्री गणेश जी के कई नाम हैं। अगर आप इन नामों का भी जाप कर लेते हैं तो आपके जीवन से सभी मुश्किलें दूर हो जाती हैं। यदि हर कोई व्यक्ति इनका स्मरण हर रोज करता है तो उसके जीवन से सभी पाप और संकट दूर हो जाते हैं। यदि आप इन नामों का स्मरण या फिर इन नामों का जाप नहीं कर सकते हैं तो केवल सुनने मात्र से आपके जीवन के सभी दुख, दर्द आदि दूर हो जाते हैं। सभी विघ्न बाधाओं से मुक्ति मिलकर के आपके जीवन के सभी मनोकामनाओं को पूरा करने की राह प्रशस्त हो जाती है। भगवान गणेश जी के बारह नाम हैं सुमुख, एकदंत, कपिल, गजकर्णक, लंबोदर, विकट, विघ्ननाश, विनायक, धूम्रकेतु, गणाध्यक्ष, भालचंद्र गजानन, नारद पुराण में वर्जित श्री गणेश जी के इन बारह नाम को बुधवार के दिन या फिर जिस भी दिन आप अपनी मनोकामनाओं को पूरा करना चाहते हैं या फिर अपनी विघ्न बाधाओं को दूर करना चाहते हैं, उस दिन सुबह शाम 108 बार यदि जाप कर ले तो सबसे उत्तम है। अन्यथा 108 बार इसे अगर आप सुन लेते हैं तो आपके जीवन में आने वाले सभी विघ्नों का नाश खुद ब खुद हो जाता है। दोस्तों, धनिया और जीरा सिर्फ़ खाने का स्वाद ही नहीं बढ़ाते हैं, बल्कि यह आपकी किस्मत को भी बदल सकते हैं। धनिया और जीरा ये दोनों ही अपने आप में विशेष औषधीय गुण लिए हुए पाए जाते हैं, लेकिन इनके टोटके काफ़ी कारगर साबित होते हैं। इसीलिए आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही कुछ खास टोटकों के बारे में बताने वाले हैं। दोस्तों, किसी भी दिन देवी माता की मूर्ति के सामने आप एक लाल रंग का कपड़ा बिछा लें और लाल रंग का कपड़ा बिछा लेने के बाद आप इस पर एक मुट्ठी जीरा और कुछ हो सके तो चांदी के सिक्के अथवा आप कोई भी सिक्के अवश्य रख दीजिए, लेकिन आप ध्यान रखें कि आप कागज़ के नोट नहीं रखेंगे, सिर्फ़ आप सिक्के ही रखेंगे। थोड़े से लाल फूल और एक घी का दीपक जला देने के बाद माता लक्ष्मी की आरती कीजिए। ऐसा करने के बाद आप लाल कपड़े को लपेट करके एक पोटली नुमा बना लें, जिसमें आपने जीरा और साथ ही कुछ सिक्के रखे थे और इन्हें अपनी तिजोरी या फिर जहाँ भी आप धन रखते हैं, वहाँ पर रख लीजिए। इस टोटके से देवी माता लक्ष्मी का इतना ज़बरदस्त आपके ऊपर आशीर्वाद बन जाता है कि आपके घर के सभी सदस्यों की उन्नति रातों रात होने लगती है। किसी भी दिन माता लक्ष्मी को याद करके हरा धनिया आप गाय को खिला दीजिए। ऐसा करने से आपकी आर्थिक स्थिति बहुत मज़बूत हो जाएगी। दोस्तों, अक्सर ऐसा होता है कि जब कोई व्यक्ति कामयाबी की सीढ़ी चढ़ने लगता है तो उसके आसपास के लोग उससे चिढ़ने लगते हैं और उसके बहुत से दुश्मन पैदा हो जाते हैं और उसके ऊपर कभी-कभी ऊपरी बाधा या फिर नज़र दोष के विपरीत कार्य करने लगते हैं। आप जीरे के कुछ दाने अपने ऊपर से सात बार उतार लें और फिर एक कपूर जलाकर जलती हुई आग में इन जीरों के सात दानों को डाल दें। बस आपको ध्यान यह रखना है कि आपको ऐसा करते वक्त कोई भी देख ना ले। ऐसा करने से आपकी सभी नकारात्मक शक्तियाँ, ऊपरी बाधा व नज़र दोष आदि खत्म हो जाएगा और आप पर और आपके घर के पूरे सभी सदस्यों पर सकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव बना रहेगा। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आपने धन तो बहुत कमा लिया, लेकिन कभी-कभी आपका पैसा कहीं अटक जाता है तो आप किसी भी दिन एक कागज पर पैसे लेने वाले का नाम लिख दीजिए और उसमें थोड़ा सा सूखा धनिया डाल करके पुड़िया बना लें। अगर आपका कोई कार्य बिगड़ जाता है तो आप जिस कार्य को बनाना चाहते हैं उस कागज पर उस काग अपने कार्य का नाम लिख दीजिए और उसके बाद उसमें धनिया डालकर एक पुड़िया बना लें। फिर उस पुड़िया को बहते हुए पानी पर अपने मस्तक से एक बार स्पर्श करवाने के बाद प्रवाहित कर दे। लेकिन आपको देखना यह है कि ध्यान यह रखना है कि आपको यह कार्य करते वक्त कोई भी टोके ना। इस टोटके से ना सिर्फ आपका अटका हुआ पैसा आपको वापस मिल जाएगा, बल्कि धन प्राप्ति के सभी योग भी बन जाएंगे और आपका जो भी कार्य अटका हुआ था वह भी बनने लगेगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई जबरदस्त वीडियो के साथ। तब तक के लिए दें में इजाजत, धन्यवाद। और कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें, जय बजरंगबली।